हाय गाइस, मैं हूँ प्रीति और आप सभी का pihu prince world में स्वागत है। आशा करती हूँ आज का दिन आपका शुभ बीत रहा होगा। आज के वीडियो में बताऊंगी ऐसी दस बातें जो हर breastfeeding mother को याद में रखनी है और कंपलसरी फॉलो करनी है। वीडियो जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए अंत तक बने रहेगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं, तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। टिप नंबर वन, सही लैच पे काम कीजिएगा। अगर लैच अच्छा है तो breast milk अच्छा होगा, breast milk सप्लाई अच्छा होगा तो मदर पीसफुल होगी, मदर पीसफुल होगी तो बच्चे को है ना अच्छा सा न्यूट्रिशन मिलेगा। फ्रेंड्स, कई मदर है ना मेरे से पूछती है कि मैं ये खाऊं क्या, ये मैं बनाऊं क्या, ये सारी खाने से चीज़ें breast milk सप्लाई बढ़ेगा क्या। ये सारी चीज़ों में फोकस करने से अच्छा अपने लैच पे फोकस कीजिए तो आपका जो breast milk सप्लाई है वो बढ़ेगा। लैचिंग प्रॉपर होगी तो सेवेंटी फाइव परसेंट मिल्क जो है इंक्रीज़ होगा और थर्टी फाइव पर, जो थर्टी परसेंट है वो खाने से इंक्रीज़ होगा। तो ज़्यादा फोकस किस पे करना चाहिए, लैच पे, सही ना। पॉइंट नंबर टू, अगर आप है ना breast milk अच्छे से पिला सकती हो और आपको ऑफिस जाना ऐसा कंपलसरी नहीं है, छः महीने तक आप पिला सकती हो, तो आप है ना पहले है ना ये चीज़ मत कीजिएगा, बॉटल इंट्रोड्यूस मत कीजिएगा अर्ली स्टेज पे। पॉइंट नंबर थ्री, तीन से चार लीटर पानी आपके पेट में जाना ही चाहिए। पॉइंट नंबर फोर, आपका है ना कंपलसरी है ना दिन में मेडिटेशन करना ज़रूरी है, क्योंकि मदर्स जो है उनके हार्मोन्स इम्बैलेंस होते हैं। मेडिटेशन करने से उनके जो हार्मोन्स है थोड़ा सा रिलैक्स होते हैं। तो उसके साथ साथ आपका जो दिन और रात का जो रूटीन है वो इम्बैलेंस हो रहा है, हार्मोन्स तो इम्बैलेंस हो ही रहा है। उसके साथ साथ कितने सारे रिलेटिव्स आते हैं जो आपको अलग अलग चीज़ें सजेस्ट करते हैं और आपको एकदम स्ट्रेस में डाल देते हैं। अगर आप मेडिटेशन करोगे तो काफ़ी हद तक आप है ना पीसफुल रह सकते हैं। Friends, tip number five, if आपको है ना एक्सरसाइजेस पे भी ध्यान देना है। अगर आप एक्सरसाइजेस करोगे तो आपको बॉडी में पेन नहीं होगा। बहुत लोग का मानना ये है कि मैं एक्सरसाइज करूँगी तो मेरे को पेन होगा, पेन होगा तो द-, इतना पेन होने की वजह से breast milk सप्लाई वो कम होगा। ये बहुत बड़ा मिथ है। अगर आप एक्सरसाइज करोगे तो आपके मसल्स रिलैक्स रहेंगे और आ-, आप एक्सरसाइज करोगे तो आपके अंदर एक हार्मोन रिलीज़ होता है, सेरोटोनिन नाम का हार्मोन रिलीज़ होता है, जो है ना ये हैप्पी रहने के लिए हेल्पफुल होता है। और अगर आप है ना as a breastfeeding mother आपको है ना एक्सरसाइज करना कंपलसरी है। भले ही आप वेट लॉस के लिए कंपल, एक्सरसाइज ना करो, पर अपने हेल्थ के लिए एक्सरसाइज ज़रूर कीजिएगा। नंबर सिक्स, आपके डाइट में breast milk बूस्टर होने चाहिए। breast milk बूस्टर में आप ले सकते हो, अ, फ्रेश वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, अ, बादाम और लहसुन, अंडा खा सकते हो, चिकन, बॉइल्ड चिकन होता है वो खा सकते हो, उससे breast milk सप्लाई बढ़ता है। पॉपी सीड ले सकते हो, तिल ले सकते हो। नंबर सेवन, आप है ना अपने जो मल्टीविटामिन जो चालू थे प्रेगनेंसी के टाइम पे वो भी कंटिन्यू रखना है डेढ़ साल तक, जब तक आप बच्चे को फीड कराते हो तब तक आपको ये सारी चीज़ें शुरू रखनी है। जैसे कि कैल्शियम हो गया, आयरन हो गया, जो मल्टीविटामिन्स आपने अपने डिलीवरी के टाइम तक खाए हैं वो सारे कंटिन्यू रखने हैं। आप बोले क्यों कंटिन्यू रखना है, अब तो बेबी हो गया, वो इसलिए क्योंकि आप अगर ब्रेस्ट फीड करा रहे हो ना तो बच्चे को आपके अंदर से सारे न्यूट्रिशन चले जाते हैं, उसके वजह से आपके शरीर में कहीं ना कहीं उसकी कमी आने लगती है। इस वजह से आप अपनी चीज़ें ध्यान में रखिए और कंटिन्यू कीजिएगा। Point number eight, as a mother आपको याद रखना है कि खुद का जो सेल्फ बिलीव है वो हमेशा हाई रखिएगा। चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि कोई भी माँ कोई भी जो स्टेप लेती है अपने बच्चे के लिए बहुत ही सोच समझ के ही लेती है। फ्रेंड्स, इस गिल्ट में मत जाना क्योंकि है ना किसी ने बोला ये नहीं करना चाहिए था, किसी ने बोला वो नहीं करना चाहिए था, और अपने आप पर ब्लेम ला के अपने आप को गिल्ट में लेके जाना, डीमोटिवेट करना, ऐसा मत कीजिएगा। अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को इतना मजबूत रखिए कि अपने आप को कह सके कि मुझे उस समय जो सही लगा वो मैंने किया। किसी और के बातों में आके अपने सेल्फ कॉन्फिडेंस को डीमोटिवेट ना कीजिएगा। नंबर नाइन, आपके डाइट में हाई कैल्शियम डाइट होना चाहिए। हाई कैल्शियम डाइट का ये मतलब नहीं कि आप दिन में एक एक लीटर दूध पी जाओ, दो दो लीटर दूध पी जाओ, ऐसा कंपलसरी नहीं है। आप है ना हाई डाइट में, हाई कैल्शियम में ये भी ले सकते हो, दही ले सकते हो, योगर्ट योगर्ट ले सकते हो, रागी ले सकते हो, पनीर ले सकते हो, सोया ले सकते हो, रागी ले सकते हो, ये सारी चीज़ें आप अपने डाइट में रख सकते हो। नंबर नाइन, आपके डाइट में compulsory vitamin C rich foods होने चाहिए, फ्रूट्स और वेजिटेबल दोनों होने चाहिए। जैसे कि रेड येलो ग्रीन वेजीज होते हैं वो ले लो, संतरा हो गया, मौसम्बी हो गया, कीवी हो गया, बेरीज हो गया, स्ट्रॉबेरीज हो गया, चेरीज हो गया, ये जो हल्के खट्टे जो फल होते हैं वो उससे है ना आपकी जो breast milk सप्लाई है वो बढ़ाने में मदद करता है। पॉइंट नंबर टेन, आपको है ना इस कंफर्ट जोन में आना है कि आप अपने बच्चे को कहीं भी कभी भी अपने बच्चे को breast milk पिला सकते हो। आप बोलोगे हम लोग बाहर गए तो कैसे breast milk पिला सकती हूँ, हम लोग पार्टी में गए तो कैसे breast milk पिला सकती हूँ, उसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो किया है कि किस तरह से आप अपने बच्चे को कैरी कर सकते हो और breast milk पिला सकते हो। आप चाहे तो वो वीडियोस देख सकते हो और आप अपने इजी जोन में जाके वो जो breast milk है पिला सकते हो। फ्रेंड्स, ये जो दस ट्रिक्स है ये कम, आपको हेल्प करेंगी कि आप ना एकदम इजी और कंफर्टेबल मदर बन सको और पीसफुल मदर बन सको। आज का जो वीडियो यहीं तक था, होप सो अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड रिलेटिव्स के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
मैं pihu prince, यहाँ तक वीडियो देखा है तो धन्यवाद। चलिए बाय।